हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही popular medicine Volitra plus gel के बारे में। जी हाँ, Volitra Plus Gel खासकर आपके जब कमर, पीठ, गर्दन, जोड़ों में जब दर्द होता है, मांसपेशियों में खिंचाव होता है, गठिया रोग का दर्द होता है, सूजन होता है, स्वेलिंग होता है, इन्फ्लामेशन होता है, इन सारी चीजों को दूर करने के लिए इस जेल को अप्लाई किया जाता है और इसका असर भी देखने को मिलता है। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे Volitra Plus Gel के अंदर मेन एपीआई, मेन कंटेंट क्या मिला होगा, इसका उपयोग क्या होता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का तरीका, इसका प्रिकॉशन, इसका डोज, इसका साइड इफेक्ट, मतलब इस जेल की हम संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस न होने पाए। जी हाँ, Volitra Plus Gel जो कि बहुत अच्छा जेल माना जाता है, जिसमें मेन एपीआई, मेन कंटेंट, जी हाँ टोटल यहाँ पे पांच कंटेंट मिले हुए होते हैं। जी हाँ, सबसे पहले मेंथॉल इस जेल में मिला होगा जो कि पांच परसेंट वेट बाई वेट के अमाउंट में मिला होगा। डाइक्लोफिनेक इस जेल में one point one six percent weight by weight के अमाउंट में मिला होगा। कैप्सेसिन जो कि point zero two five percent weight by weight, linseed oil three percent weight by weight और मेथिल सैलिसिलेट जो कि इस जेल के अंदर टेन परसेंट वेट बाई वेट के अमाउंट में मिला होगा। मैन्युफैक्चर की बात कर ले तो बहुत अच्छी कंपनी सन फार्मा लिमिटेड द्वारा बनाई जाती है। स्टोर की बात करें तो तीस डिग्री के बिलो स्टोर करते हैं और एमआरपी इसकी तीस ग्राम के जेल की ट्यूब की कीमत आपकी सौ से एक सौ पंद्रह रुपए के आसपास आती है। डियर, बात करेंगे उपयोग की। जी हाँ, मेनली किन किन चीजों में इस जेल को डॉक्टर देते हैं, इस जेल का यूज किया जाता है। मेनली आपका जब पेन होता है उसको दूर करती है, जो सूजन होता है जब गठिया रोग वगैरह हो जाता है, गाउट हो जाता है, उसको दूर करती है, इन्फ्लामेशन कोई हो जाता है अर्थराइटिस के कारण जो पेन, स्वेलिंग, इन्फ्लामेशन, इन चीजों को ठीक करने के लिए Volitra Plus Gel बहुत ही अच्छी मेडिसिन मानी जाती है। साथ ही साथ ये आपका जो लोअर बैक में पेन होगा या नेक में पेन होगा, शोल्डर में पेन होगा, इन सारे पेन को दूर करने के लिए इस जेल को बहुत अच्छा विकल्प माना जाता है। बात करेंगे काम कैसे करता है। देखिए टोटल ढेर सारे कंटेंट इसमें मिले हुए होते हैं, सबका अलग अलग रोल है। यहाँ पे देख लेंगे, सबसे पहले बात करेंगे जो डाइक्लोफिनेक है और मेथिल सैलिसिलेट है, नॉन स्टेरॉइडल एंटी इंफ्लेमेटरी यानी कि एनएसएड कैटेगरी की ड्रग है जो कि पेन को दूर करता है। जी हाँ, पेन किलर की तरह एक्ट करता है। ऐसे मैसेंजर, केमिकल मैसेंजर जो पेन, स्वेलिंग, इन्फ्लामेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं उन्हीं को ब्लॉक कर देगा, जिससे आपका पेन, स्वेलिंग, इन्फ्लामेशन ठीक हो जाएगा। बात करेंगे कैप्सेसिन की, एक तरह से नेचुरल एक्सट्रैक्ट है किसका, चिली पीपर का, जो कि पेन मैसेंजर को नर्व्स तक जाने नहीं देता। क्या कर देता है, ब्लॉक कर देता है पेन का मैसेंजर, यानी पेन का सेंसेशन ही नहीं जाएगा नर्व्स तक, यानी आपको पेन फील ही नहीं होगा। लिनसीड ऑयल की बात करें तो इसमें एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टी रखती है। जी हाँ, एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है जो कि इनहिबिट कर देती है किसको? इन्फ्लामेटरी मीडिएटर जैसे ल्यूकोट्राइन। जी हाँ, ल्यूकोट्राइन को इनहिबिट कर देगी, जिससे जो इन्फ्लामेशन होता है वो भी हमारा क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। मेंथॉल की बात करें तो एक तरह से जूदिंग और कूलिंग एजेंट होता है। जी हाँ, कूलिंग सेंसेशन प्रोवाइड करता है, जो कि आपको कूलिंग सेंसेशन देगा तो आपका जो ब्लड वेसल होंगी वो डायलेट हो जाएंगे, जिससे आपका एनाल्जेसिक इफेक्ट यानी कि आपका जो दर्द है वो भी कम आपको फील होगा। मतलब इस प्रकार की जो आपका पेन है, जो इन्फ्लामेशन है, सूजन है, अलग अलग जगहों पे, चाहे बैक पे हो, जोड़ों में हो, अर्थराइटिस का हो या अलग शोल्डर वगैरह जहां भी हो, वो अच्छे से ठीक हो जाए। बात करेंगे इसके डोजेस की, तो इस डोज को आप के डॉक्टर के हिसाब से ही लगाना चाहिए। नॉर्मल डोज की बात करें तो तीन से चार बार एक दिन में लगा सकते हो आप। बात करेंगे इससे कुछ प्रिकॉशन की, तो जितना भी डोज बताया गया है उससे ज्यादा कभी भी अप्लाई ना करें। बच्चों की पहुंच से इसे दूर रखें। इसे यूज करने से पहले इसके लेबल का डायरेक्शन अवश्य पढ़ें। साथ ही साथ इसे जो खुले वुंड्स यानी खुले घाव होते हैं, कट होते हैं, जल जाते हैं, उस पर कभी भी ना लगाएं, बहुत ज्यादा इरिटेशन फील होगा। बात करेंगे इससे जुड़े कुछ कॉमन साइड इफेक्ट की, तो इसे लगाने के बाद थोड़ा सा रेडनेस देखने को मिल सकता है, इचिंग हो सकती है, थोड़ा सा जलन, जहां लगाओगे तो जलन यानी बर्निंग सेंसेशन हो सकता है। सो डियर स्टूडेंट, ये था आपका Volitra Plus Gel. जी हाँ, एक ऐसा जेल जो कि आपके अर्थराइटिस की कंडीशन में, जोड़ों के दर्द में, shoulder pain, neck pain, back pain, अलग अलग कंडीशन में जो आपका दर्द होता है, इन्फ्लामेशन होता है, सूजन होता है, उसमें बहुत ज्यादा असर दिखाता है, वहां पे अप्लाई किया जाता है। इस जेल की जानकारी कैसी लगी डियर? इसी तरीके से हमने ओमनी जेल और भी जो भी दर्द निवारक टैबलेट होते हैं, गोली होती है, उसका भी वीडियो बनाया हुआ है। आप इस प्लेलिस्ट को भी जरूर विजिट कीजिए। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much dear, all the very best.